Hello friends, welcome and welcome back to my channel traditional stylish Priyanka. आज की वीडियो जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि sada sobhagyavati bhav Saree के बारे में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने तीन साइट से परचेज़ किया है, मीशो से, अमेजन से और फ्लिपकार्ट से। सेम उसी साड़ी को मैंने तीनों अलग अलग साइट से परचेज़ किया है क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए थे कि मीशो के अलावा आप अदर ऐप से भी हमें बताइए कि हम कहाँ से इस साड़ी को परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि उनके यहाँ जो है Meesho app जो है डिलीवरी नहीं करता है। साइट से परचेज़ करके फिर आपको बताया जाए कि किसमें मुझे क्या कमी है, क्या किसमें क्या अच्छाइयाँ हैं, सारी बातों को मैं आपसे डिटेल में शेयर करने वाली हूँ। और sada sobhagyavati bhav वाली साड़ी को आपने बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। I hope आपको आज की भी वीडियो पसंद आए और इससे आपको हेल्प मिल सके और आप अपने लिए अच्छी चीज़ परचेज कर सकें ऑनलाइन। ये सुपर अफोर्डेबल प्राइस में है, 900 के अंदर ही सारा प्रोडक्ट है। ये चलिए वीडियो में हम देखते हैं कि किस साड़ी में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, किस साड़ी में हमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। और फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि मीशो पे सिर्फ एक ही सेलर ये साड़ी दे रहा है या फिर अमेजन पे सिर्फ एक ही सेलर ये साड़ी प्रोवाइड कर रहा है या फ्लिपकार्ट पे एक ही सेलर दे रहा है। बहुत सारे सेलर्स ना इस साड़ी को बेच रहे हैं, तो आपको अमेजन पे भी बहुत सारी पिक्चर्स दिख जाएंगी, फ्लिपकार्ट पे भी बहुत सारी पिक्चर दिख जाएंगी और मीशो पे भी तो बहुत सारी पिक्चर आपको दिख जाएंगी। तो कंफ्यूज ना होइएगा फ्रेंड्स, फ्लिपकार्ट और अमेजन की मैं लिंक डाल दूंगी। मैं सिर्फ उसी साड़ी की बात करूंगी जो मैंने परचेज़ किया है। हो सकता है कि जो मैं बता रही हूँ वो अदर दूसरी जो फ़ोटोज़ हैं या दूसरे जो सेलर दे रहे हैं वो उससे अलग हो। तो मैंने जो परचेज़ किया है उसी के बारे में पूरा फुल डिटेल बताऊँगी। मीशो पर भी मैं प्रोडक्ट कोड आपको शेयर करती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैं सिर्फ उस प्रोडक्ट के बारे में बात करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे, दीदी जब हम ये प्रोडक्ट कोड डालते हैं तो बहुत सारे पिक्चर्स ओपन होकर आ, आ जाते हैं। अगर बहुत सारे पिक्चर्स ओपन होते भी हैं तो आप उस पिक्चर पे क्लिक करिए, देखिए क्या प्रोडक्ट कोड सेम है। अगर सेम है तो ये मैं उसी साड़ी की बात कर रही हूँ जो कि मैंने प्रोडक्ट कोड दिया हुआ है। अगर प्रोडक्ट कोड सेम नहीं है तो यानी वो साड़ी की बात मैं नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर करना ज़रूरी था फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत से लोगों को काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रही थी। बहुत ही ज़्यादा बातें न करते हुए चलिए हम देख लेते हैं कि किस ऐप से कैसी साड़ी मुझे रिसीव हुई है। तो सारी साड़ियों को मैंने ओपन कर लिया है, लेकिन मैंने फिर से जो है सभी साड़ियों को उन्हीं के पैकेट में डाल दिया है ताकि आपको भी बता सकूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है, पिक में साइड में लगा दूंगी। इसकी जो प्राइस है 700 समथिंग है, मतलब 800 में एक रुपये कम है, 799 रुपीज़ में है। और ये है वो साड़ी। फर्स्ट लुक की बात की जाए ना तो बहुत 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 ही खूबसूरत लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है। जो इसका रेड कलर है एकदम ब्लड रेड कलर है, और इसका जो इन्होंने बॉर्डर दिया है, जो इस पर जरी वर्क का काम है ना, जो गोल्डन कलर का जरी वर्क का काम है, वो भी बहुत ही खूबसूरत वर्क है, एकदम ब्राइट सा है, तो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ और बताती हूँ इस साड़ी के बारे में। और ये है साड़ी, इस तरह से आपको आपको साड़ी के बारे में पता ही है फ्रेंड्स, पूरी प्लेन मिलने वाली है, सिर्फ यही बॉर्डर आपको इसमें मिलने वाला है। इसी बॉर्डर की वजह से तो ये बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इस पर sada sobhagyavati bhav लिखा हुआ है। बहुत ही नीटली फिनिश्ड एम्ब्रॉयडरी है। एम्ब्रॉयडरी की बात की जाए तो बहुत ही प्यारी नीटली फिनिश्ड एम्ब्रॉयडरी है, नो डाउट इसमें सीक्वेंस के भी वर्क लगे हुए हैं, जरी का काम है, काफ़ी अच्छे से वर्क किया गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इस लेस का जो इस बेस है, ये देखिए फ्रेंड्स, अब इस लेस का जो बेस है ना, सिल्क काइंड का फैब्रिक है, वेलवेट का फैब्रिक नहीं है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। और ये फ्लिपकार्ट की साड़ी है, मैं यहाँ ऊपर मेंशन कर दूंगी। जितनी देर मैं फ्लिपकार्ट की साड़ी के बारे में बात कर रही हूँ, जिस भी साइट के बारे में बात करूँगी, मैं यहाँ पे नाम मेंशन कर दूँगी। तो ये जो आपको लेस मिलती है वेलवेट वाले फैब्रिक की नहीं मिलती है, लेकिन ये लेस की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। ऐसा नहीं है कि अगर ये वेलवेट का नहीं है तो ये अच्छा नहीं लग रहा है, चीप क्वालिटी का लग रहा है, क्योंकि आप देखिए फ्रेंड्स में जो इसका कलर है ना, साड़ी का जो कलर है सेम उसी कलर से मैच करता हुआ इन्होंने बॉर्डर लगाया है, जिसकी वजह से इसका लुक बहुत ही प्यारा आ रहा है। साड़ी के फैब्रिक की बात करें, जॉर्जेट का फैब्रिक है, फैब्रिक की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और पूरी लेंथ की साड़ी मिलेगी, मतलब फुल लेंथ की साड़ी, लंबाई में इसकी कोई दिक्कत नहीं है। इसकी जो चौड़ान है फ्रेंड ना, जो हम अंदर की तरफ टक करते हैं साड़ियाँ, उसकी जो चौड़ान के हिसाब से ना फाइव फीट सिक्स इंच तक के लोग ही बस इसे वियर कर सकते हैं, उससे ऊपर के हाइट वाले लोग इसे वियर नहीं कर सकते। मेरी हाइट फाइव फीट सिक्स इंच है, मैंने इसे विदाउट हील वियर किया है। अगर आप बहुत ज़्यादा हील पहनते हो तो भी आप इसे नहीं वियर कर सकते हैं अगर आपकी हाइट फाइव फीट सिक्स इंच है। फाइव फीट फाइव इंच से नीचे वाले आराम से वियर कर सकते हैं, हील के साथ भी वियर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और मैंने बताया इसकी लेंथ भी अच्छी है, इसकी चौड़ान भी अच्छी है। बात कर लेते हैं जो इसको इन्होंने लेस लगाया है ना, वो कहाँ तक लगा हुआ है, पीछे की साइड तक लगा है या फर्स्ट प्लीट तक आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये इसका लेस जो है ना उन्होंने बहुत ही अच्छे से लगाया हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। अंदर की तरफ जो हम कपड़ा टक इन करते हैं ना, आप देखिए फ्रेंड्स, इतना एक मीटर, जस्ट एक मीटर का कपड़ा इन्होंने प्लेन रखा है और यहाँ तक इन्होंने बॉर्डर लगाया हुआ है। तो वियर करने पे आपको लुक जो है ट्राई ऑन में क्लियर हो जाएगा। मैं ट्राई ऑन तीनों का एक साथ दूंगी ताकि आपको कंपेयर अच्छे से पता चल सके। तो ये जो लेस लगी हुई है ना, पीछे के साइड राइट लेग के पीछे तक ही आएगा, पूरा फुल पीछे कवर नहीं करेगा, बहुत थोड़ा सा कपड़ा, मतलब इतना कपड़ा आपको प्लेन नज़र आएगा पीछे के साइड से। तो इतना चल जाता है, ऐसा नहीं है कि नहीं चलेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि फर्स्ट प्लीट पे जब बॉर्डर नहीं आता है ना तो बहुत ही गंदा लगता है। अगर ये बॉर्डर यहीं पे फिनिश हो जाता, यहाँ पे फिनिश हो जाता, तो फिर बहुत ही अच्छा लुक नहीं आता, तब मैं बिल्कुल भी आपको इसके बारे में बात ही नहीं करती। लेकिन इसका लेस इन्होंने बहुत ही अच्छे क्वालिटी में लगाया है, साड़ी की फैब्रिक की क्वालिटी भी अच्छी है। और ये है इसका ब्लाउज़। ब्लाउज़ का जो फैब्रिक है ना, कॉटन सिल्क का फैब्रिक है, शाइनिंग वाला फैब्रिक है और ब्लाउज़ में भी आपको नीचे के साइड में इस तरह से लेस की डिटेलिंग मिल जाती है। तो क्वालिटी वाइज ये साड़ी अच्छी है, नो डाउट। पहले मैं आपको तीनों साइड्स की साड़ियाँ दिखा देती हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगी कि जैसे होता है ना कंपेयर करना कि मीशो से फ्लिपकार्ट की कैसी है, फ्लिपकार्ट से अमेजन की कैसी है, पूरा फुल डिटेल में बताऊँगी। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, लास्ट तक देखिएगा ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो सकें। अब बात कर लेते हैं अमेजन से जो मैंने साड़ी परचेज़ की है sada sobhagyavati bhav वाली, तो इसे भी ओपन कर लेते हैं। और ये है साड़ी, फर्स्ट लुक की बात की जाए तो इस तरह से ये साड़ी है। और इसका जो रेड कलर है ना, एकदम ब्लड रेड कलर नहीं है, टमाटरी रेड कलर है। और इसका जो बॉर्डर है अभी मैं आपको दिखाती हूँ, एक मिनट मैं पहले ओपन कर लेती हूँ इसे। ये है इसका आंचल पोर्शन, पूरी साड़ी एज यूजुअल प्लेन है, सिर्फ बॉर्डर की डिटेलिंग है, तो बॉर्डर की ही बात करते हैं। इस तरह से जिस पे जो एम्ब्रॉयडरी की गई ना, एम्ब्रॉयडरी काफ़ी अच्छी की गई। ऐसा नहीं है कि एम्ब्रॉयडरी में इन्होंने एकदम मैसी सा एम्ब्रॉयडरी किया है और चीप क्वालिटी का लग रहा है।
एम्ब्रॉयडरी से वह साफ़ की गई है, साफ़ सफाई के साथ है। इसका जो बेस फैब्रिक है ना, सिल्क काइंड का फैब्रिक है, अगेन ये भी वेलवेट का फैब्रिक नहीं है, तो सिल्क काइंड का ही फैब्रिक मिलने वाला है। और जो साड़ी का जो कलर है ना, मैंने बताया ना, ये एकदम ब्लड रेड नहीं है, टमाटरी रेड कलर है, तो उसी से मैच करता हुआ इन्होंने लगाया। अगर यहाँ पे अगर ये ब्लड रेड का बॉर्डर लगा देते तो भी नहीं अच्छा लगता, और इससे भी लाइट लगा देते तो भी नहीं अच्छा लगता, तो बिल्कुल हल्का सा मिलता जुलता ही इन्होंने लगाया हुआ है। और इस साड़ी का जो फैब्रिक है ना, जॉर्जेट का फैब्रिक नहीं है, इन्होंने मेंशन किया हुआ है साइड पे रंगोली सिल्क टाइप का कोई फैब्रिक है जिसमें काफ़ी शाइन भी है। ऐसा नहीं कि इसमें शाइन नहीं है, आई थिंक शाइनिंग आ पा रही हो, इसमें शाइन है। और ना थोड़ा सा ना एकदम जिसे बोलते हैं ना, जो साड़ियाँ काफ़ी स्लिपरी होती हैं, स्लिप करती रहती हैं, वैसा वाला फैब्रिक है। आ, सिल्क की क्वालिटी ठीक ही लगी मुझे, बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी नहीं लग रही है क्योंकि पता नहीं कौन सा रंगोली सिल्क है। और <laughs> बॉर्डर की बात करें और अगर साड़ी की लेंथ की बात करें, साड़ी की लेंथ बहुत ही अच्छी है। साड़ी की जो चौड़ान है अगेन जो है फाइव फीट सिक्स इंच तक के ही लोग इसे वियर कर सकते हैं, उससे ऊपर के लोग इसे नहीं वियर कर सकते। मैं मेरी हाइट जो है फाइव फीट सिक्स इंच है, मैंने इसे विदाउट हील वियर किया है, हील के साथ तो मुझे भी ये छोटी पड़ने वाली थी। और इस साड़ी का जो बॉर्डर है ना, अगर बात करें पीछे साइड तक कितना आता है और इसका ब्लाउज़ कैसा है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इस इन्होंने भी जो बॉर्डर लगाया है ना, लगभग लगभग जो अंदर का जो कपड़ा इन्होंने टकिन के लिए छोड़ा है, मैं आपको बता देती हूँ कितना छोड़ा है। तो यहाँ से ब्लाउज़ इसमें अटैच है, एक मीटर एग्जैक्ट एक मीटर तक का कपड़ा अंदर की तरफ इन्होंने प्लेन रखा है। जैसा कि फ्लिपकार्ट वाली साड़ी में प्लेन था, उतना ही फैब्रिक इसमें भी प्लेन है। यहीं तक इन्होंने बॉर्डर दिया हुआ, तो ये भी बॉर्डर जो है राइट लेग के पीछे तक आ रहा था। तो बॉर्डर की लेंथ तो ठीक लग रही है, ऐसा नहीं है, लेकिन मुझे ना इस साड़ी का जो फैब्रिक है ना वो बिल्कुल भी नहीं पसंद आया है। बहुत ही चीप काइंड का फैब्रिक लग रहा है, बिल्कुल स्लिपरी सा है, अजीब सा लग रहा है। उससे ब्लाउज़ की बात करें तो ब्लाउज़ भी इन्होंने ब्लड रेड का नहीं दिया क्योंकि साड़ी भी ब्लड रेड की नहीं है। नीचे के साइड में इस तरह से बॉर्डर मिल जाता है। इसकी प्राइस जो है ना आज के हॉल में सबसे ज़्यादा है, एट हंड्रेड नाइन्टी वन रुपीज़ की ये साड़ी है। लेकिन ये साड़ी मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आई है। मैं इसे आपको रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप इसमें अपने पैसे इन्वेस्ट करिए। ऐसा नहीं है कि अमेज़न की साड़ियाँ या अमेज़न के कपड़े जो है बेकार आते हैं, लेकिन ये साड़ी जिस सेलर से मैंने परचेज़ की है उनका प्रोडक्ट अच्छा नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं मीशो की। तो मीशो वाली भी ये वही साड़ी है जो मैंने इसके पहले वाले अपने वीडियो में दिखाई थी, इसीलिए इसका पैकेट तो नहीं है मेरे पास। और इस तरह से ये साड़ी है। साड़ी का कलर देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत साड़ी है, ब्लड रेड कलर दिया हुआ है। और इसका बॉर्डर मैं दिखाती हूँ, जो कि सभी साड़ियों का बॉर्डर ही तो मेन है। और ये है इसका बॉर्डर, इस पर एम्ब्रॉयडरी एकदम फिनिशिंग के साथ की गई है, फिनिशिंग बहुत ही अच्छी है। और इस लेस जो इसमें लेस लगी है, ये मीशो वाली साड़ी में जो इसका फैब्रिक है ना, वेलवेट का फैब्रिक यूज़ किया गया है। ये है वेलवेट के फैब्रिक वाली लेस है। बाकी जितने भी मैंने लेस दिखाए ना, सभी जो है सिल्क काइंड का फैब्रिक था, और ये जो है एकदम वेलवेट काइंड का फैब्रिक है, उस पर जो है एम्ब्रॉयडरी की गई है। इसमें भी साड़ी की लेंथ बहुत ही अच्छी है, साड़ी की चौड़ान अगेन जो है फाइव फीट फाइव इंच तक के लोग इसे वियर कर सकते हैं, क्योंकि मेरी हाइट फाइव फीट सिक्स इंच है। मुझे बिल्कुल मैंने इतना इतना सा टकिन किया था, वो भी विदाउट हील, तो काफ़ी दिक्कत होती है अगर इतना कम टकिन होता है तो।
तो फाइव फीट फाइव इंच या उससे कम हाइट तक के लोगों को एकदम आराम से आने वाली है। और बात कर लेते हैं इसके लेस की कि कहाँ तक इन्होंने ये लेस दी हुई है। तो इसकी जो इन्होंने लेस लगाई है फ्रेंड्स ने, मतलब टू गुड लगाया हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ से ये ब्लाउज़ का कपड़ा अटैच है और सिर्फ इतना ही कपड़ा इन्होंने प्लेन रखा है, हाफ मीटर से भी कम का कपड़ा है। तो पूरा फुल लेंथ तक इन्होंने इस बॉर्डर को लगाया हुआ है, पूरा पीछे का दोनों पैर को कवर करता है ये जो लेस इसमें लगा हुआ, ये मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी बात लगी थी इसमें। और बात कर लेते हैं क्या हमें सिर्फ मीशो वाली ही साड़ी लेनी चाहिए या फिर अदर या फ्लिपकार्ट की भी हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं तीनों का ट्राई ऑन एक साथ दिखा देती हूँ और उसी में हम बात करते हैं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अब आप ट्राई ऑन देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीनों साड़ियाँ लगा दी हैं। तीनों साड़ियों के ऊपर जो है मैंने नाम भी मेंशन कर दिया कि मैंने कौन सी साड़ी किस ऐप से ली हुई है। तो मीशो की जो साड़ी का फैब्रिक है या फिर साड़ी का जो कलर है वो मुझे काफ़ी पसंद है। फ्लिपकार्ट की साड़ी का कलर मुझे मीशो की भी साड़ी से ज़्यादा पसंद आया क्योंकि वो एकदम ब्लड रेड कलर है। ये थोड़ा सा ब्लड रेड से थोड़ा सा डाउन कलर है मीशो वाली साड़ी। और अमेज़न वाली साड़ी को तो मैं यही बोलूँगी कि मैं किसी को भी रिकमेंड नहीं कर रही हूँ, तो मैं इसलिए उसके बारे में बात ही नहीं कर रही हूँ। मैं सिर्फ मीशो और फ्लिपकार्ट की साड़ी के बारे में बात करने वाली हूँ। मीशो की साड़ी का जो फैब्रिक है ना वो भी अच्छा फैब्रिक है, जॉर्जेट का फैब्रिक है। फ्लिपकार्ट का भी जो फैब्रिक है जॉर्जेट का फैब्रिक है, टू गुड फैब्रिक है। और दोनों का कलर मैंने बता दिया। ऐसा नहीं है कि मीशो की साड़ी का कलर ख़राब लग रहा है या फिर फ्लिपकार्ट का साड़ी का कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा उन्नीस बीस का अंतर है क्योंकि रेड कलर में भी काफ़ी शेड आते हैं। अब बात कर लेते हैं इनके बॉर्डर्स की। तो बॉर्डर्स जो है मीशो में आपको वेलवेट का बॉर्डर मिल जाता है। बैक साइड की अगर बात करें तो पूरा पीछे तक दोनों लेग पे ये बॉर्डर आने वाला है। और फ्लिपकार्ट वाली साड़ी की बात करें तो फ्लिपकार्ट वाली साड़ी में जो बॉर्डर है राइट लेग के पीछे तक आता है, तो वो भी कुछ भी बुरा नहीं लगेगा अगर आप उस साड़ी को वियर करते हैं। अगर आपके एड्रेस पे मीशो की साड़ियाँ नहीं डिलीवर हो रही हैं या फिर मैंने जो कोड मेंशन किया हुआ है उसकी वो साड़ी नहीं डिलीवर हो रही है तो आप फ्लिपकार्ट वाली साड़ी के साथ जा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत साड़ी है, वियर करने पे बहुत ही प्यारा लुक मिलने वाला है आपको। और बस थोड़ी सी वही कमी है कि उसमें उन्होंने वेलवेट का बॉर्डर नहीं यूज किया। लेकिन मैं यहाँ पे एक और बात मेंशन करती हूँ, वेलवेट का भले ही वो उन्होंने बॉर्डर नहीं यूज़ किया, लेकिन जो बॉर्डर यूज़ किया है ना वो काफ़ी शाइनिंग वाला है, काफ़ी आई कैचिंग लुक है। एक बार मैं क्लोज़अप आपको दिखा देती हूँ क्योंकि ना इसका जो जरी वर्क है ना बहुत ही ज़्यादा बोल्ड है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से थोड़ा सा आपको ये मीशो वाली साड़ी का जो बॉर्डर का गोल्डन टच है ना थोड़ा सा डल फिनिशिंग में है और ये एकदम ब्राइट फिनिशिंग में है। तो दो, दोनों की अपनी अपनी अलग अलग ही खूबसूरती है। ऐसा नहीं है कि वेलवेट का है तो ये ज़्यादा सुपीरियर लग रहा है, सिल्क काइंड में है तो बेकार लग रहा है, या फिर इसकी शाइनिंग ज़्यादा अच्छी है तो ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसकी शाइनिंग थोड़ी डल है तो ये बेकार लग रहा है। दोनों की अपनी अपनी खूबसूरती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इस साड़ी को एकदम आप नकार सकते हैं फ्लिपकार्ट वाली साड़ी को या फिर फ्लिपकार्ट वाली साड़ी में कोई कमी है। मुझे दोनों ही साड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं।
आपको जिसके साथ कन्वीनियंट पड़ता है आप वो साड़ी ऑर्डर कर सकते हैं अपने लिए। बहुत ही प्यारी साड़ी, क्योंकि आजकल ये साड़ी इतनी ज़्यादा ट्रेंड में है ना, आपके पास इसमें की एक साड़ी तो होनी ही चाहिए फेस्टिवल्स में वियर करने के लिए। लास्ट पॉइंट, अगर मेरी मैं अपनी पर्सनली बात करूं कि अगर दोनों साड़ियां मेरे सामने रखी हैं तो मैं किसे पिक करूंगी, है ना कि जब दोनों चीज़ें आपके सामने बहुत ही अच्छी रखी रहे हो ना, तो आप उसमें से डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि मुझे किसके साथ जाना है। दोनों साड़ियाँ ही बहुत ही अच्छी हैं, दोनों साड़ियों के साथ आप जा सकते हैं। किसमें क्या क्या पॉइंट थे मैंने सब कुछ अच्छे से मेंशन किया है और सब कुछ आई थिंक मैंने सब कुछ क्लियर किया हो आपका डाउट। आई होप आपको आज की वीडियो हेल्पफुल रहे और वीडियो से हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करिएगा ताकि वो भी अपने पैसे सही जगह इन्वेस्ट कर सके और ऑनलाइन शॉपिंग को और भी बेहतर बना सकें। दोस्तों ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, अगर नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए। बहुत सारी वीडियो बैक टू बैक आने वाली हैं फेस्टिवल्स को और वेडिंग सीजन को ध्यान में रखते हुए। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय, टेक केयर।